पाकिस्तान की टीम ने दूसरे टेस्ट मैच में इंगलेंड को 152 रन से हरा दिया है इस जीत के साथ पाकिस्तान की टीम ने तीन मैचों की टेस्ट सीरीज में एक से एक की बराबरी कर ली है खेल के चौथे दिन इंगलेंड के सामने 261 रन की चुनौती थी और उसके आठ बल्लेबाज शेश थे लन्ज से पहले ही इंगलेंड की टीम दूसरी पारी में 144 रन पर आल आउट हो गई नोमान अली ने पहली पारी में 6 विकेट चटकाए पाकिस्तान ने इस जीत के साथ WTC Points Table में अपनी स्थिती में सुधार किया है वहीं इंगलेंड की टीम को भारी नुकसान हुआ है पाकिस्तान की टीम इस जीत के साथ आखिरी पाइदान से आठवे नंबर पर पहुँच गई है वहीं इंगलेंड की टीम नंबर 4 पर बनी हुई है भारतिय टीम टॉप पर बनी हुई है वहीं आस्ट्रेलिया दूसरे तो श्रीलंका की टीम तीसरे नंबर पर है पाकिस्तान की तरफ से 38 साल के बाएं हाथ के स्पिनर नोमान अली ने दूसरी पारी में 46 रन देकर 8 लिए बाबर आजम, शाहीन अफ्रीदी और नसीम शाह की टीम से छुट्टी होते ही पाकिस्तान की किस्मत पलट गई For more cricket updates follow cricket country